हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास के, और राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हम पढ़ रहे थे मेवाड़ का इतिहास। मेवाड़ के इतिहास के अंतर्गत पढ़ रहे थे महाराणा प्रताप। किसको पढ़ रहे थे भाई? महाराणा प्रताप के बारे में चर्चाएं कर रहे थे और महाराणा प्रताप के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया था हमने। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज देखिए क्या बच गया था, जो जो पार्ट बचे हुए उसके ऊपर और जिक्र करते हैं यार दोस्तों। <clears throat> चलिए थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ मैं पिछली क्लास का, उसके बाद आगे बढ़ते हैं ना। चलिए चलिए देखिएगा प्यारे दोस्तों, तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि नौ मई पंद्रह सौ चालीस को महाराणा प्रताप का जन्म के अनुसार मोनोत नैणसी के अनुसार ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को विक्रम संवत पंद्रह सौ संतानवे को कहाँ पर कुंभलगढ़ दुर्ग के कटारगढ़, कटारगढ़ के बादल महल, बादल महल की जूनी कचेरी में उदय सिंह और जयवंताबाई के गर्भ से होता है। ठीक है, इसके पश्चात हमने क्या बात की थी, के उपनाम बात किए थे। उपनाम इसका बचपन का नाम कीका है। क्या बचपन का नाम कीका मिलता है। हल्दी घाटी का शेख, मेवाड़ केसरी और वीर शिरोमणि पातल पीतल नीला घोड़ा सवार लाल सेठी की रचना के अनुसार इसे पातल और पीतल साहित्य में इसे पातल कहा जाता है और पीतल राज राठौड़ को कहा गया। पंद्रह सौ सतहत्तर में, पंद्रह सौ सत्तावन में किसका जन्म हुआ? प्रताप का जन्म का विवाह हो जाता है। प्रताप का किससे? अजबदेव पंवार से। किससे विवाह हो जाता है? प्रताप का अजबदेव पंवार के साथ प्रताप का विवाह हो जाता है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर बात करें तो राज्याभिषेक की बात करें अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ सत्तावन को, ठीक है, अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को किसका राज्याभिषेक होता है? महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हो जाता है। कहाँ पर? कुंभलगढ़ में। कहाँ पर होता है भाई? कुंभलगढ़ में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हो जाता है। कब हो जाता है भाई? अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर कुंभलगढ़ में राज्य प्रताप का। जो तलवार बांधने वाले थे वो कृष्णदास चुंडावत थे। होली फाल्गुन पूर्णिमा को इनका राज्याभिषेक होता है। इस राज्याभिषेक उत्सव कहाँ मनाया जाता है? कुंभलगढ़ दुर्ग में मनाया जाता है। इसमें राव चंद्र सिंह भाग लेता है और जिसे मारवाड़ का प्रताप का, इसे प्रताप का अग्रगामी, प्रताप का पथ प्रदर्शक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? प्रताप का पथ प्रदर्शक कहा जाता है। और चार शिष्टमंडल जो भेजे आपको समझाने के लिए अकबर ने, अकबर के द्वारा जो शिष्टमंडल थे इनके बारे में हमने चर्चाएं कर ली थी। कौन कौन से? पहला जला मान सिंह भागा टोडरमल के माध्यम से हमने देखा था। सबसे पहले लाल काकोर मान सिंह, तीसरा भगवंत दास और चौथा कौन गया था भाई? चौथा टोडरमल गया था। ठीक है, इसका टाइम पीरियड देखा था, एक बहत्तर में गया था, बाकी के तीन तिहत्तर में गए थे। अकबर की साम्राज्यवादी नीति की घोषणा की थी। इस प्रकार से ये अमर सिंह से मुलाकात करते हैं। ठीक है, इसके पश्चात क्या देखा था हमने?
तो इसके बाद देखा था हमने किस प्रकार से इसको हम उदय सिंह उदय सिंह की रानी भटियाणी थी, एक धीरबाई, भटियाणी रानी धीरबाई, एक जीवताबाई, जिसके गर्भ से ये जगमाल हुआ, एक के गर्भ से कौन प्रताप हुआ था। और जगमाल का उत्तराधिकारी संघर्ष, जगमाल से इसका उत्तराधिकार संघर्ष हुआ, जिसमें कहा जाता है कि ये जगमाल कहाँ चला जाता है उत्तराधिकारी के संघर्ष तो किससे करेगा ही, प्रताप के विरुद्ध प्रताप से लड़ने का साहस था ही नहीं, तो जगमाल कहाँ चला जाता है, ये कहाँ चला जाता है भाई, अकबर की सेवा में चला जाता है। और वहीं फिर दत्राणी का युद्ध होता है जिसमें ये भाग लेता है, वहाँ पर वीरगति को प्राप्त हो जाता है। इसके पश्चात देखा था अकबर ने जो हल्दीघाटी युद्ध की तैयारियां किस प्रकार से की थी। हल्दीघाटी के युद्ध की तैयारियां अकबर सबसे पहले तो मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर कहाँ से, दिल्ली से चलकर कहाँ जाता है, आगरा, अजमेर आ जाता है। अजमेर आ जाने के बाद अजमेर में, अजमेर में कहा जाता है कि ये कौन से मैगजीन दुर्ग में, कौन से दुर्ग में भाई, मैगजीन दुर्ग या अकबर के किले में किसका हल्दीघाटी युद्ध की रणनीति तैयार करता है। वहाँ पर इसका योजना बनाता है। योजना बनाने के पश्चात यहाँ पर मानसिंह को इसका सेनापति नियुक्त कर देता है। साथ में आसफ खां को नकीब खां नाराज होता है, फिर फर्जंद की उपाधि दी जाती है। फर्जंद की उपाधि देने के बाद नकीब खान चलने को तैयार हो जाता है। फिर यहाँ से तीन अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर को सेना रवाना हो जाती है, अजमेर आ जाती है। अजमेर आकर यहाँ पर दो महीने तक मांड सॉरी मांडलगढ़ आ जाती है। मांडलगढ़ आकर अजमेर से मांडलगढ़ आती है और मांडलगढ़ आने के पश्चात यहाँ पर दो माह तक युद्ध का अभ्यास करती है। दो माह तक युद्ध का अभ्यास करने के पश्चात सेना यहाँ से मोलेला गांव राजसमंद चली जाती है। अंत में बादशाह बाग नामक स्थान पर अंतिम पड़ाव डालती है। और उसके बाद उधर प्रताप की बात करें तो प्रताप की सेना जो कुंभलगढ़ में इसने युद्ध की रणनीति बनाई थी, कहाँ बनाई थी भाई, कुंभलगढ़ दुर्ग में युद्ध की रणनीति बनाई थी। कुंभलगढ़ दुर्ग में युद्ध की रणनीति बनाने के पश्चात कहा जाता है प्यारे दोस्तों, युद्ध की रणनीति बनाने के बाद सेना गोगुंदा चले जाती है। गोगुंदा चले जाने के पश्चात फिर क्या कंडीशन होती, गोगुंदा जाने के बाद क्या होता भाई, उसके बाद ये सेना अंतिम जो पड़ाव डालती प्रताप की सेना, वो चौसिंगा या लोसिंगा गांव राजसमंद में डालती, खमनौर के पास ये पहाड़ पड़ता, दो पहाड़ियों के बीच वाली घाटी थी, इस कारण देखिएगा। अब इसके पश्चात हमने बात की थी किस प्रकार से किस ने इसको क्या क्या नाम देने का कोशिश किया, तो हमने देखा था ये दो पहाड़ियों के बीच की जो लड़ा जा रहा था, इस कारण हल्दी घाटी के युद्ध को किसने आशीर्वादी लाल, किसने आदर्शी लाल, आदर्शी लाल श्रीवास्तव ने इसे बादशाह बाग का युद्ध कहा। इनके अनुसार ये अट्ठाईस अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को ये युद्ध लड़ा गया, किसके महाराणा प्रताप और मानसिंह के लड़ा गया, जिसे कहा जाता है गोपीनाथ शर्मा इसे इक्कीस जून मानते हैं, इक्कीस जून पंद्रह सौ छिहत्तर मानते हैं, जो अनिर्णायक युद्ध मानते हैं। क्या मानते हैं भाई, अनिर्णायक युद्ध मानते हैं। इधर गोगुंदा के पहाड़ी अब्दुल कादिर बदायूं इसे गोगुंदा का युद्ध कहते हैं। क्या कहता है, गोगुंदा कहता है, गोगुंदा पहाड़ी पर स्थित है, अर्थात यहाँ पर देखकर ये मुद्द को आप उत्तवारिक नामक रचना लिखता है। रचना में कहा जाता है इस युद्ध को किस नाम से पुकारता है, ये गोगुंदा का युद्ध कहता है। यहाँ पर तलाई बन जाती है, यहाँ पर कई सारे सैनिकों का सर कट जाता है और यहाँ पर खून जाते, इस कारण इसे रक्त तलाई का युद्ध भी कहते हैं। और क्या कहते हैं भाई, यहाँ पर अबुल फजल कहता है अपनी पुस्तक आईने अकबरी में, किसमें, अपनी पुस्तक आईने अकबरी में किसका, <clears throat> खमनोर का युद्ध कहता है। क्या कहता है, इसे खमनोर के युद्ध के नाम से जानते हैं। फिर क्या कहकर संबोधित करते हैं भाई, खमनोर का युद्ध कहते हैं। और कहा जाता है इसे बादशाह बाग का युद्ध कहते हैं, हाथियों का युद्ध कहा जाता है, बादशाह बाग का युद्ध कहा जाता है, बनास का युद्ध कहा जाता है, मेवाड़ की तरफ तोड़ने का और जिहाद का युद्ध इसे आसफ खान ने कहा। आसफ खान ने, किसने, आसफ खान ने इसे जिहाद का युद्ध कहा। कहा भाई आसफ खान ने इसे जिहाद का युद्ध कहकर संबोधित किया। ये सारे नाम हमें देखने को मिलते हैं। और क्या बातें करें भाई, के बाद बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर हमने इसकी व्यूह रचना देखी थी सेना की, तो किस प्रकार से महाराणा प्रताप की सेना, इधर मानसिंह की सेना, महाराणा प्रताप की जो सेना है तो हरावल दस्ते का नेतृत्व दास चुंडावत करते थे, देवगढ़ का सांगा आता है इसमें, और हकीम का सूरी, और एकमात्र मुस्लिम सेनापति माना जाता है ये रामदास। बदनौर के ऊपर पार्श्व, दक्षिण पार्श्व में देखे तो यहाँ पर कौन देखने को मिलता है, ग्वालियर का रामसा तंवर मिलता है। कौन, ग्वालियर का रामसा तंवर, और उसके साथ शालीवाहन और उसके साथ भवानी सिंह, कौन, और एक प्रताप सिंह भी साथ लड़ता है या इसके साथ लड़ता है। इसके बाद बात करें सलामान या झाला विद्या मान मानसिंह सोनगरा, ये दक्षिण पार्श्व का नेतृत्व करते हैं, या क्या बात करें तो वाम पार्श्व का नेतृत्व करते हैं, उधर चंदावल सेना का नेतृत्व करता है भाई जैसा केशव और जैसा केशव रतन सिंह और पुंजा भील, कौन भाई, पुंजा भील और गोपीनाथ, ये सारे किसके किसका नेतृत्व करते हैं, पीछे वाली या चंदावल सेना का नेतृत्व करते हैं। इधर बात करें तो कहा जाता है कि गाजी खां इधर दक्षिण पार्श्व का नेतृत्व करता है, जबकि हरावल दस्ते में सैयद हमीद खां, बहरा, जगन्नाथ कछावा, आसफ खां, और ये वाम पार्श्व में कौन रहता है, सैयद अहमद खां, और पीछे वाले भाग में हरावल दस्ते में कौन रहता है भाई, सॉरी चंदावल दस्ते में कौन रहता है, मेहतर खां। तो इतनी बातें हमने शायद कर ली थी। इसके पश्चात हम देखते हैं तरीके से किस तरीके से लड़ा गया था भाई युद्ध, चेतक घोड़ा और चेतक घोड़ा किस किस तरीके से, मैंने बताया था चेतक घोड़ा अकबर के मानसिंह प्रताप, चेतक प्रताप का घोड़ा तो किसके, मानसिंह के हाथी पर, पर मानसिंह के हाथी पर पैर जमा दे, पर मानसिंह, मानसिंह के हाथी पर, किस पर, हाथी पर पैर जमाता है, पैर रखता है, का है, ठीक है, क्या करता है, पैर रख देता, पैर रख देता है। ये युद्ध का पूरा का पूरा वर्णन देखा था हमने। नूर की पहाड़ी, उधर की पहाड़ी था, ये राणा प्रताप की देखी थी, बाद ये राणा प्रताप की कौन है, महाराणा प्रताप, हाँ राणा प्रताप कौन है भाई, महाराणा प्रताप, राणा प्रताप।
ठीक है, महाराणा प्रताप की फोटो देखी थी, फोटो लगी हुई उदयपुर में लगी हुई है, लगी हुई है हल्दी घाटी, घाटी उदयपुर। और बातें करें तो प्रताप का कवच, किसका? प्रताप का कवच था और कहा जाता है लगभग इसका वेट ही पिचहत्तर किलो के आसपास था, किलो के आसपास था, लगभग पिचहत्तर किलो के आसपास था प्रताप का कवच। किसका? ये प्रताप का कवच, क्या कवच? कवच कहते हैं ऊपर वाले जो ये क्षेत्र में वो पहनकर आ जाता है कि तलवारों का वार ये, ये बच जाता था कि इसके लगता आपका कवच जाता है, आ जाता है भाई प्रताप का कवच। वाली देख तरीके से फोटो आ रही है। प्रताप के घोड़े ने किसके ऊपर मान सिंह के हाथी पर पैर जमा रखे हैं। मान सिंह का जो लेटर लिखा जाता है किसको? अकबर को लेटर लिखा जाता है कि दोबारा जब कहता है कौन, राज राठौड़ कहता है, तो ये लेटर लेकर कहाँ भेजता है? अकबर के से। ठीक है, देखो बहलोल खां को किस प्रकार से काटता है प्रताप, किसको? बहलोल खां को काटता है भाई, बहलोल खां को बात करें, बहलोल खां को इस तरीके से काट देता है बहलोल खां भाई, ये बहलोल खां कौन है? यह बहलोल खां है भाई, बहलोल खां। ये बहलोल खां को क्या करता है? एक ही तलवार के वार से घोड़े सहित काट देता है। एक ही तलवार के वार से क्या? घोड़े सहित काट, एक तलवार, एक तलवार के वार से, एक तलवार के वार से, एक तलवार वार के वार से घोड़े सहित सहित काट देता है, काट तो बहलोल खां को एक ही तलवार के वार से घोड़े सहित काट देता है। पर दोस्तों इतना खतरनाक वार किया था कि घोड़े सहित देख ले, घोड़ा तक को भी कट जाता है इसी एक तलवार की वार। ठीक है, इस दृश्य को ये मुगल सैनिक देखते हैं तो ये तोड़कर भग जाते हैं, पीछे हट जाते हैं। तो यहाँ तक का हमने जिक्र कर लिया था, हाँ, सारी चर्चाएं हमने कर ली थी प्यारे दोस्तों। तो अब बात करने जा रहे हैं, किसकी बात करें नेक्स्ट। चलिए भाई।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, क्या क्या अब जानकारी नेक्स्ट। चलिए तो हम बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों, किसकी बातें कर रहे हैं? अब इस युद्ध में प्रयोग किए जाने वाले हाथी, क्योंकि हाथियों का युद्ध भी कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? हाथियों का युद्ध भी कहा जाता है। प्रताप की तरफ से कौन कौन से हाथी लड़े और किसकी तरफ से, अकबर की तरफ से कौन कौन से हाथी लड़े। तो सबसे पहले हाथियों की बात करें, किसकी? हाथी की बात करें, किसकी? हाथियों की बात करें, हाथियों की बात करें, हाथी किसकी तरफ से युद्ध में, हल्दी घाटी युद्ध में, कौन से में? हल्दी घाटी युद्ध में, ठीक है। हाथी कहाँ पर? हल्दी घाटी युद्ध में। कौन से युद्ध में भाई? हल्दी घाटी युद्ध में कौन कौन से हाथियों ने भाग लिया? तो सबसे पहले प्रताप की तरफ से देखें, प्रताप की तरफ से आपको पता है सबसे पहले प्रताप का जो हाथी था प्यारे दोस्तों, उसका नाम क्या था? राम प्रसाद। क्या था? राम प्रसाद। और अकबर ने इसको बंदी बना लिया था और इसका नाम क्या कर दिया था अकबर ने इसको, तो अकबर ने, अकबर ने यानी कि मानसिंह इसको बंदी बनाकर ले गया था और इसका नाम बदलकर अकबर ने इसका नाम का नाम क्या कर लिया था भाई? पीर प्रसाद। क्या कर दिया था? पीर प्रसाद। क्या कर दिया था भाई? पीर प्रसाद नाम कर दिया था। ऐसा यशस्वी हाथी था भाई, इसका नाम बदलकर अकबर ने क्या कर दिया था। और कहा जाता है इस हाथी के लिए कि जब ये अकबर की सेवा में मानसिंह पकड़ कर ले जाता है तो कहा जाता है सात दिन तक ये कुछ नहीं खाता और खाता ही नहीं, वहां पर पानी तक नहीं पीता और अंत में वीर गति को प्राप्त हो जाता है। प्यारे दोस्त, ये किसकी सेवा में जाकर? अकबर की सेवा में जाकर, अर्थात प्रताप के यहाँ से जाया गया। तो ये भी इतना स्वामी भक्त था, कौन? ये हाथी भी कुछ नहीं खाता वहां पर, और कहा जाता है अंत में वीर गति को प्राप्त हो जाता है। कौन सा हाथी? ये राम प्रसाद। और बात करें और कौन कौन से हाथी थी यहाँ पर? राम प्रसाद, लूणा, एक लूणा, एक चक्रवाप, चक्रवाप, ये भी हाथी किसके थे भाई? ये प्रताप के हाथी थे। जबकि अकबर की तरफ से आए हुए हाथी का नाम देखें, की तरफ से, अकबर की तरफ से। चलिए अकबर की तरफ से हाथी जो थे, इधर से अकबर की सेना, अकबर या मानसिंह की सेना के हाथी, ठीक है। तो वहां पर कौन कौन से थे? एक तो बात करें मर्दाना, कौन सा? मर्दाना, जिस पर कौन लड़ रहा था? मानसिंह इस मर्दाना पर बैठकर लड़ रहा था। कौन सा? मर्दाना। और गजमुक्ता, एक कौन सा? गजमुक्ता। कौन भाई? गजमुक्ता। और बात करें तो यहाँ पर रमन दड़ा, कौन सा? कौन सा था? रमनदार, रनमदार ये हाथी थे। कौन से? ये अकबर की सेना के हाथी। कौन से हाथी थे ये? अकबर की सेना के हाथी या प्रताप की सेना के हाथी थे। और दोनों तरफ से हाथियों का युद्ध था प्यारे दोस्तों, कई सारे हाथियों ने भाग लिया था, इस कारण इसे हाथियों का युद्ध भी कहा जाता है। मुख्य रूप से ये ध्यान रखना है। और चीजें क्या क्या आती है आपके सामने देखिएगा, मुख्य मुख्य बातें करते हैं हम। और देखिएगा यहाँ पर सैन्य राजपूत का अनुपात या सैन्य अनुपात देखिएगा, सेना का अनुपात इस युद्ध में, हल्दी घाटी युद्ध में की बात करें भाई, हल्दी हल्दी घाटी युद्ध, हल्दी घाटी युद्ध में सैन्य अनुपात, सैन्य अनुपात, अनुपात हल्दी घाटी युद्ध में सैन्य अनुपात जो है प्यारे दोस्तों क्या मिलता है? देखिए सबसे पहले वीर विनोद के अनुसार, वीर विनोद के अनुसार, वीर विनोद जो पुस्तक है कवि राजा श्यामल दास की, वीर विनोद के अनुसार एक तरफ प्रताप की बात करें, एक तरफ प्रताप, एक तरफ मानसिंह, मान सिंह या अकबर, ठीक है, एक तरफ प्रताप और मानसिंह। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों यहाँ पर बात करें प्रताप की सेना और मानसिंह की, क्या यानी कि मुगल सेना या प्रताप की सेना, तो वीर विनोद के अनुसार इधर तो बीस हजार सैनिक माने जाते हैं, कितने आने जाते हैं, और जबकि इधर मानसिंह की सेना या मुगल सेना के अस्सी हजार सैनिक। जबकि मुहणोत नैणसी के अनुसार, किन अनुसार, मुहणोत, मुहणोत नैणसी के अनुसार, मुहणोत नैणसी के अनुसार, इसके अनुसार मुहणोत नैणसी के अनुसार प्यारे दोस्तों इनका जो अनुपात माना जाता है वो क्या माना जाता है, यहाँ पर इनका अनुपात जो देखने को मिलता है हमें, देखते हैं कितना मिलता है, यहाँ पर दस हजार, कितने, दस हजार प्रताप के, और इसके कितने थे, चालीस हजार, कितने, चालीस हजार। पर सेना का अनुपात ये देखता है मुहणोत नैणसी के अनुसार क्या जो अनुपात देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों इस तरीके से, अर्थात इसके कितने, इसके कितने, सैन्य अनुपात देखें तो कहा जाता है तो एक अनुपात चार आता है, इसका अनुपात क्या आता है, एक अनुपात क्या आता है, एक अनुपात चार। इसका सैन्य अनुपात देखा जाए तो इसका जो आता है प्यारे दोस्तों क्या आता है, एक अनुपात चार निकल कर आता है। क्या अनुपात आता है सामने, एक अनुपात चार सामने निकल कर आता है। अर्थात प्रताप के पास इतनी सेना थी जिसकी चार गुना सेना किसके पास, मानसिंह के पास या मुगल सेना। कौन सी थी भाई, ये मुगल सेना, मुगल सेना कौन सी थी भाई, ये मुगल सेना। और इधर प्रताप की सेना का अनुपात देखने को मिलता है, ये ध्यान रह जाएगा। और कर्नल जेम्स टोड कहते हैं यहाँ पर प्रताप के पास बाईस हजार सैनिक थे, के पास कर्नल टोड क्या कहते भाई, प्रताप के पास क्या कहते हैं colonel Tod, colonel James Tod कहते हैं कि प्रताप के पास, किसके पास? प्रताप के पास। प्रताप के पास कितने सैनिक थे? बाईस हजार सैनिक थे। कितने सैनिक थे? बाईस हजार सेना थी। कितनी सेना थी प्रताप के पास? बाईस हजार सेना थी, जिसमें से जिसमें से जिसमें जिसमें से चौदह हजार वीर गति को प्राप्त हुए। चौदह हजार वीर गति को प्राप्त हो गए। चौदह हजार वीर गति को प्राप्त हुए। चौदह हजार वीर गति को प्राप्त हुए। वीर गति को वीर प्रताप के पास कितनी थी? बाईस हजार सेना थी, जिसमें से कहा जाता है वीर गति को प्राप्त हुए। ठीक है, ये प्रताप प्राप्त प्राप्त हुए, वीर गति को प्राप्त हुए। ठीक है, जहां पर ऐसी जानकारियां मिलती हैं। कर्नल जेम्स टोड कहते हैं कि प्रताप के पास बाईस हजार सैनिक थे, बाईस हजार में से चौदह हजार वीर गति को प्राप्त हो गए थे। ऐसी हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? ये प्रताप से जानकारी मिलती है। यानी कि कौन कहता है हमें? कर्नल जेम्स टोड ऐसी जानकारी देता है। इसमें से वीर गति को जो प्राप्त होने वाले मुख्य मुख्य सैनिकों के नाम बताऊं मैं आपको, कौन कौन नाम लिए जाते हैं। देखिए यहाँ पर वीर गति को प्राप्त होने वाले सैनिक, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दे प्यारे दोस्तों। वीर गति को प्राप्त होने वाले सैनिक, वीर गति को वीर गति को प्राप्त होने वाले सैनिक कौन कौन थे भाई? सबसे पहले हम बात बात करें, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर नाम लिया जाता है पहले हकीम खां सूर। कौन? हकीम खां सूरी। कौन? हकीम का सूरी। और दूसरी बात करें, यहाँ पर हकीम का सूरी कहा जाता है, इसका मकबरा खमनोर में बना हुआ है। इसका मकबरा कहाँ पर बना हुआ है? मकबरा किसका? मकबरा। इसका मकबरा कहाँ पर? खमनोर में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है भाई? इसका मकबरा खमनोर में बना हुआ है। हकीम का सूरी का मकबरा कहाँ पर बना हुआ है प्यारे दोस्तों? खमनोर में बना हुआ है। दूसरी बात करें, जो दूसरा सैनिक माना जाता है प्यारे दोस्तों, कौन माना जाता है? रामदास, जो बदनौर वाले हैं वो रामदास। और रामदास कहाँ के? बदनौर वाले। बदनौर बदनौर वाले जो रामदास थे ये भी वीर गति को प्राप्त होते हैं। इसके साथ बात करें मानसिंह सोनगरा, कौन? तीसरा बात करें मानसिंह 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 सोनगरा सोनगरा मानसिंह सोनगरा। चौथी बात करें तो यहाँ पर और बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एक यहाँ चौथा कौन था? मानसिंह सोनगरा, पुंजा भील, पुंजा पुंजा भील। कौन भाई? पुंजा भील। इसके बाद बात करें तो मानसिंह सोनगरा आ गया। इसके बाद जो है झाला मान, झाला मान या झाला बिद्दा, ठीक है, झाला मान या झाला बिद्दा, ठीक है, झाला बिद्दा, ये वीर गति को प्राप्त हुए थे प्यारे दोस्तों। लगभग लगभग का होने में तो बहुत सारे हुए थे, ये सारे नाम मिलते हैं। और रामशाह, रामशाह के तीन पुत्र भी प्राप्त वीर गति को प्राप्त हुए थे। किसके? एक रामशाह और था भाई। छठी बात करें राम शाह, और इस रामशाह के तीन पुत्र, कितने? तीन पुत्र, कितने पुत्र प्राप्त हुए थे वीर गति को? रामशाह। और रामशाह के तीन पुत्र वीर गति को प्राप्त हुए थे। कौन से? हल्दी घाटी युद्ध की बात कर रहे हैं, कौन से युद्ध की बात कर रहे हैं हम? हल्दी घाटी युद्ध की बात कर रहे हैं। और बातें करें तो यहाँ पर देखिए क्या कंडीशन होती है कि नेक्स्ट जो बात करें प्यारे दोस्तों, अब जो जानकारी मिलती है हमें यहाँ से, देखिए आपको पता है कि जब चेतक, चेतक की बात करें तो चेतक यहाँ से तीन टांग के बल पर कहाँ पर प्रताप को बाहर युद्ध से बाहर ले जाता है। बाहर ले जाने के पश्चात बलीचा नामक स्थान पर चेतक की मृत्यु हो जाती है। कहाँ पर? बलीचा, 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 बलीचा गांव में, बलीचा गांव में चेतक, चेतक की, चेतक की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। जहाँ, जहाँ की, जहाँ चेतक की समाधि बनी हुई है, जहाँ चेतक की समाधि, कहाँ पर? बलीचा गांव में चेतक की समाधि है। ठीक है, क्या बनी हुई है भाई? चेतक की समाधि हुई है, बनी हुई है। यहाँ पर बलीचा गांव में, बलीचा, बलीचा गांव में, बलीचा गांव में प्रताप अपने भाई, अपने भाई शक्ति सिंह से मिलते हैं, शक्ति सिंह से मिलते हैं, से मिलते हैं, शक्ति सिंह से मिलते हैं। और बात करें नेक्स्ट, जहां पर शक्ति सिंह से मिलते हैं कौन? प्रताप। और शक्ति सिंह इनको इनका घोड़ा त्राटक देता है। ये कल बात कर ली थी वैसे अपन ने। और बातें करें तो यहाँ पर देखिएगा इस युद्ध में, इस हल्दीघाटी युद्ध के बाद, हल्दीघाटी, हल्दी घाटी युद्ध, युद्ध के बाद घायल सैनिकों का उपचार, घायल सैनिकों, सैनिकों का उपचार, उपचार प्रताप ने, प्रताप ने कोल्यारी गांव में करवाया था। कहाँ करवाया? कोल्यारी, कोल्यारी गांव में करवाया था, में करवाया हाँ, कहाँ करवाया था भाई? कोलियारी गांव में इसका सैनिकों का उपचार करवाया था। किसने? राणा प्रताप ने अपने घायल सैनिक यानी कि हल्दी घाटी में जो घायल हुए थे उन सैनिकों का उपचार कहाँ पर करवाया था? कोलियारी गांव में करवाया था, याद रखिएगा, ठीक है। अब कंडीशन क्या होती है सुनिएगा प्यारे साथियों, अब देखिएगा कोलियारी गांव में ये उपचार करवाते हैं और यहाँ पर क्या चूलिया गांव, राणा प्रताप भामाशाह से मुलाकात होती कहाँ पर? चूलिया, चूलिया गांव, चूलिया गांव, चूलिया गांव। यहाँ पर, यहाँ पर भामाशाह ने, भामाशाह व ताराचंद, व ताराचंद ने प्रताप को, ने प्रताप को पच्चीस लाख रुपए, पच्चीस लाख रुपए, पच्चीस लाख रुपए, पच्चीस लाख रुपए व बीस हजार, बीस हजार सोने की, सोने की अशर्फियां, अशर्फियां दी थी। क्या किया था? यहाँ पर चूलिया गांव में, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? चूलिया गांव में प्रताप ने भारा, भामाशाह से मुलाकात की थी और ताराचंद इसके भाई थे। दोनों ने कहा जाता है प्रताप को इसने कितने, प्रताप को क्या दिए थे? ताराचंद ने प्रताप को क्या दिए थे भाई? यहाँ पर प्रताप को पच्चीस लाख रुपए और बीस हजार सोने की अशर्फियां दी थी। जिससे कहा जाता है इस धन से, इस धन से प्रताप बारह वर्ष तक, बारह वर्ष तक पच्चीस हजार सैनिकों का पालन कर सकता था। पच्चीस हजार सैनिकों का पालन कर सकता था। ठीक है, ऐसी जानकारियां भी हमें मिलती है प्यारे दोस्तों। बारह वर्ष तक पच्चीस हजार सैनिकों का पालन कर सकता था। इतनी धन संपदा अर्थात आर्थिक सहायता किसने? भामाशाह ने प्रताप को की थी भाई। ठीक है, भामाशाह को क्या कहा जाता है? भामाशाह को, भामा, भामाशाह को, भामाशाह को मेवाड़, मेवाड़ का उद्धारक। वैसे तो उद्धारक मेवाड़ का उद्धारक तो कौन है भाई? राणा हम्मीर। लेकिन कहा जाता है कि मेवाड़ का उद्धारक राणा हम्मीर को कहा जाता है, लेकिन प्रताप का उद्धारक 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 कहा मेवाड़ का दूसरा दूसरा लिख लेना भाई, दूसरा, मेवाड़ का दूसरा उद्धारक। एक तो कौन था उधर उद्धारक कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इस दूसरे नंबर का उद्धारक कहा जाता है। और बातें करें प्यारे दोस्तों तो क्या कंडीशन होती है कि राणा प्रताप, अब देखिए जब हल्दीघाटी युद्ध हो जाता है, हल्दीघाटी युद्ध के बाद क्या करता है कि जब इसको प्रताप को न तो मानसिंह पकड़ पाता, ना आसफ खां पकड़ पाता, और कोई भी इसे प्रताप को नहीं पकड़ पाता। नहीं पकड़ पाने के पश्चात जब क्या कंडीशन होती प्यारे दोस्तों, कंडीशन ये होती कि प्रताप अकबर से जाकर मानसिंह कहता कि उसे नहीं पकड़ पाए, अरे नहीं पकड़ पाए तो क्या ऐसे मुंह लटका कर वापस आ गए। अब पहले तो कसम खा के आया था वो, वहां पर कसम खा के आया था प्रताप को जिंदा या मुर्दा लेकर मैं आऊंगा, नहीं तो मेवाड़ी धरा पर कदम नहीं रुकूंगा, ऐसा ऐसा कह कर आया था। लेकिन ये वादा पूरा नहीं कर सका। तो कहा जाता है इसी के बाद कब प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक चित्र के माध्यम से हम सारी बातें करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करें, की बात करें पंद्रह सौ किसकी बात करें भाई, पंद्रह सौ पंद्रह सौ छिहत्तर में दो जोड़े में प्लस दो करें तो पंद्रह सौ पंद्रह सौ अठहत्तर, फिर प्लस दो करें तो पंद्रह सौ पंद्रह सौ हो जाएंगे अस्सी, फिर दो जोड़ें फिर पंद्रह सौ बयासी, फिर दो जोड़े पंद्रह सौ चौरासी। ये प्रताप के विरुद्ध अभियान देखते हैं कैसे कैसे यहाँ पर देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा ध्यान रखें प्यारे दोस्तों, अभी एक मिनट में थोड़ा पूरा सा समझ में आ जाएगा। क्या समझ में आ जाएगा, सारी सारी चीजें एक एक करके मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए क्या कंडीशन, पहले हम बात करें इस पंद्रह सौ छिहत्तर का पोस्टमार्टम करते हैं। सबसे पहले तो पंद्रह सौ छिहत्तर तो आपने अच्छे से समझ ही लिया, पंद्रह सौ छिहत्तर तो अच्छे से समझ लिया, और अच्छे से क्या समझ लिया प्यारे दोस्तों, क्या कंडीशन होती है यहाँ पर ध्यान दें। पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था हल्दी घाटी का युद्ध। कल क्या हुआ? हल्दी घाटी युद्ध। कौन सा हुआ? हल्दी घाटी युद्ध। हल्दी घाटी युद्ध हुआ। इसमें सेनापति अकबर की ओर से कौन आया? अकबर की ओर से। किसकी ओर से? अकबर की ओर से। अकबर की ओर से कौन भेजा था अकबर ने? किसको? मानसिंह और आसफ खां को। मानसिंह, मानसिंह और आसफ खां को। किसको भेजा था? आसफ खां को। किसको भेजा? आसफ हाँ तो भेजा आसफ खां को। ये क्या रहे? असफल। क्या रहे? असफल रहे। क्या रहे? असफल रहे। ठीक है प्यारे दोस्तों, असफल रहे। अब पंद्रह सौ छिहत्तर में ही, पंद्रह सौ छिहत्तर की बात करें तो पंद्रह सौ छिहत्तर में ही प्यारे दोस्तों कौन आता है? यहाँ पर प्रताप, यहाँ पर कौन आ जाता है? पंद्रह सौ छिहत्तर में आ जाता है आपका। इसी के साथ ये जब असफल रहे के बाद कौन आ जाएगा? अकबर। कौन आता है? जब इनको सफलता नहीं मिली, क्या सफलता नहीं मिली तो इसके बाद कौन आ जाता है? अकबर। कब आ जाता है? पंद्रह सौ छिहत्तर में। पंद्रह सौ छिहत्तर में कौन आ जाता है? अकबर आता है। कौन आता है भाई? अकबर आता है। अकबर आता है। कौन आता है? अकबर। कौन आता है? अकबर। पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर, अकबर आता है। कौन आता है? पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर आता है। और ये कहाँ पर आता है अकबर? इसके प्रताप को पकड़ने कहाँ पर आता है? ये माही गांव। कहाँ पर रुकता है? माही गांव। और माही गांव कहाँ पर पड़ता है प्यारे दोस्तों? ये पड़ता है उदयपुर में। कहाँ पर? उदयपुर में। कहाँ पर पड़ता है? माही गांव। माही गांव में आ जाता है। माही गांव में आकर कहा जाता है कि जब इसको ये अपनी सेना को भेजता है, किसको लेने? प्रताप को लेने या प्रताप को पकड़ने, जब इसको सफलता नहीं मिलती प्यारे दोस्तों तो कहा जाता है कि ये किसकी तरफ चला जाता है? उदयपुर। कहाँ चला जाता है? उदयपुर चला जाता है। और उदयपुर पर क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है। उदयपुर पर क्या कर लेता है? उदयपुर पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? उदयपुर पर अधिकार करके, अधिकार करके उदयपुर का नाम क्या कर देता है? यहाँ पर उदयपुर का नाम बदलकर क्या कर देता है? मोहम्मदाबाद कर देता है। क्या कर देता है? मोहम्मदाबाद कर देता है। मोहम्मदाबाद कर देता है। क्या कर देता है? उदयपुर का नाम बदलकर मोहम्मदाबाद कर देता है। और यहाँ पर कहाँ पर? उदयपुर में, उदयपुर में अपने सेनापति, अपने दो यहाँ पर सेनापति नियुक्त करके चला जाता है। सेनापति नियुक्त करके चला जाता है। किस किस को? एक तो जगन्नाथ कछावा को, किसको? एक तो जगन्नाथ कछावा को, किसको भाई? जगन्नाथ, जगन्नाथ कछावा, कछवाह, एक तो जगन्नाथ कछावा को, और एक जो नियुक्त करता है किसको? फरू, किसको नियुक्त करता है भाई? यहाँ पर एक और फखरुद्दीन, किसको? फखरुद्दीन, किसको नियुक्त करता है? फखरुद्दीन को नियुक्त कर देता है। और यहाँ पर नियुक्त करके कहा जाता है कि ये यहाँ से चला जाता है। कहाँ चला जाता है भाई? वापस आगे बढ़ जाता है। आगे बढ़ जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर देखिएगा कंडीशन क्या होती है इस तरीके से। अब बात करें तो हम कौन सी की बात करें, ये पंद्रह सौ छिहत्तर की घटना है पूरी, कौन सी की? पंद्रह सौ छिहत्तर की घटना है। अब बात करें तो देखिएगा क्या कंडीशन होती है भाई। यहाँ पर जो हम देख रहे हैं ये तो ये तो पंद्रह सौ छिहत्तर की घटना किसके साथ हो जाती है? ये अकबर के साथ, अर्थात अकबर आता है लेकिन प्रताप को पकड़ने में क्या होता है? ये भी प्रताप को पकड़ने में क्या होता है? असफल होता है। क्या होता है? असफल होता है। क्या होता है? ये भी प्रताप को पकड़ने में असफल होता है। ठीक है, प्रताप को पकड़ने के लिए आता है लेकिन प्रताप को पकड़ने में ये भी असफल होता है। इसके बाद बात करें तो यहाँ पर जो बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, इसकी बात करने जा रहे हैं, नेक्स्ट जो बात करने जा रहे हैं, चलिएगा पंद्रह सौ अठहत्तर को इधर आ रहे हैं, पंद्रह सौ अठहत्तर की बात करते चलते फिर एक एक सन को ले लेंगे ना फरमाए। क्या पंद्रह सौ अठहत्तर किसकी बात करें भाई? पंद्रह सौ अठहत्तर की बात करें, पंद्रह सौ अठहत्तर की बात करें। ठीक है, पंद्रह सौ अठहत्तर में क्या होता है? पंद्रह सौ अठहत्तर में कौन आता है? पंद्रह सौ अठहत्तर में अकबर जब वापस चला जाता है, वापस चला जाने के पश्चात यहाँ पर किसको भेजता है? पंद्रह सौ सतहत्तर में, यहाँ पर देखिए पंद्रह सौ सतहत्तर में तीन बार देखिए कौन आता है? आसफ खां। यहाँ पर कौन आता है? कौन आता है? आसफ खां। कौन? आसफ खां। कौन आता है? आसफ खां। और आसफ खां तीन बार आता है भाई। कब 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 आता है भाई? तीन बार आता है। कौन आता है भाई? आसफ खां तीन बार आता है। एक तो बात करें पंद्रह सौ पंद्रह सौ सतहत्तर और पंद्रह सौ मुख्य जो आक्रमण माना जाता है पंद्रह सौ अठहत्तर का ही माना जाता है। कब? पंद्रह सौ अठहत्तर का मुख्य आक्रमण माना जाता है, पंद्रह सॉरी पंद्रह सौ अठहत्तर का मुख्य आक्रमण माना जाता है। और पंद्रह सौ उन्यासी, कब? पंद्रह सौ उन्यासी तीन बार आता है। कितनी बार आता है? पंद्रह सौ अठहत्तर, पंद्रह सौ उन्यासी, लेकिन तीनों बार क्या रहता है? ये असफल रहता है। क्या रहता है? असफल रहता है, असफल रहता है। ठीक है, पंद्रह सौ असफल रहता है। ठीक है, पंद्रह सौ अट्ठासी में, लेकिन पंद्रह सौ अठहत्तर में कब प्यारे दोस्तों? पंद्रह सौ अठहत्तर में कौन से सन की बात करें? पंद्रह सौ अठहत्तर में तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर को, कब? तीन अप्रैल, तीन अप्रैल, तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर को, तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर को, पंद्रह सौ अठहत्तर को क्या करता है? ये कुंभलगढ़ के ऊपर आक्रमण करता है। किसके ऊपर? कुंभलगढ़। किसके ऊपर? कुंभलगढ़ के ऊपर आक्रमण कर देता है। किसके ऊपर? कुंभलगढ़ के ऊपर आक्रमण कर देता है। आक्रमण, आक्रमण करता है। किसके ऊपर आक्रमण करता है? कुंभलगढ़ पर आक्रमण कर देता है। आक्रमण करने के पश्चात प्यारे दोस्तों इस समय कहा जाता है प्रताप एक दिन पहले यही था और ये प्रताप यहाँ पर कुंभलगढ़ दुर्ग में किसको, एक तो कहा जाता है कि यहाँ पर किसको राज भाण सोनगरा को नियुक्त करके, भाण सोनगरा को नियुक्त करके और यहां से चला जाता है। किसको? भाण सोनगरा को नियुक्त करके यहाँ से एक तो भाण सोनगरा यहाँ पर कुंभलगढ़ पर किसको नियुक्त कर, करके चला जाता है? एक तो भाण सोनगरा, किसकी बात करें? भाण सोनगरा, किसको? भाण सोनगरा, भाण सोनगरा, इसको भाण सोनगरा।
भाण सोनगरा को नियुक्त करके चला जाता है प्रताप भाण सोनगरा और वीरा सिंगल को। किसको? भाण सोनगरा और कहा जाता है वीरा सिंगल को नियुक्त करके चला जाता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर युद्ध होता है तीन अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर को, पंद्रह सौ अठहत्तर को क्या युद्ध होता है? कहाँ का? कुंभलगढ़ का। कौन सा युद्ध होता है भाई? कुंभलगढ़ का आक्रमण करता है। कौन करता है? आसफ खां। और आसफ खां इस पर अधिकार कर लेता है। किस किस के बीच ये युद्ध होता है? तीन अप्रैल कब होता है भाई? यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, तीन अप्रैल, तीन अप्रैल यहाँ पर किस किस के बीच? प्रताप, प्रताप वर्सेज, प्रताप वर्सेज कौन? आसफ खां। आसफ खां किसके बीच? आसफ खां, आसफ खां के बीच युद्ध होता है। किसके बीच होता है? प्रताप वर्सेस आसफ खां के बीच युद्ध होता है। और युद्ध होने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये आसफ खां किसके ऊपर, इसके ऊपर अधिकार कर लेता है। किसके ऊपर? कुंभलगढ़ के ऊपर अधिकार कर लेता है। किसके ऊपर अधिकार कर लेता है भाई? कुंभलगढ़ के ऊपर अधिकार कर लेता है। आसफ शाहबाज खां, आसफ खां कौन था भाई? शाहबाज खां, शाहबाज, शाहबाज खां, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा? शाहबाज खां, शाहबाज खां कौन था भाई? शाहबाज खां। शाहबाज खां यहाँ पर किसके ऊपर अधिकार कर लेता है? कुंभलगढ़ के ऊपर अधिकार कर लेता है। शाहबाज खां कुंभलगढ़ पर, यहाँ पर विजय कौन होता है? यहाँ पर शाहबाज खां की विजय होती है। यहाँ विजय कौन होता है? विजय होता है कौन? शाहबाज खां। कौन विजय हो जाता है? शाहबाज खां विजय हो जाता है। और शाहबाज खां विजय हो जाने के पश्चात देखिए थोड़ा सा ऊपर किसे आते हैं, चलो ठीक है, चलिए बेटा देखिएगा ध्यान से, शाहबाज खां। और शाहबाज का क्या करता है यहाँ पर? जहां पर शाहबाज खां किस पर अधिकार कर लेता है? शाहबाज खां कुंभलगढ़ पर अधिकार कर लेता है। कौन? कुंभलगढ़ पर। किस पर अधिकार कर लेता है? कुंभलगढ़ पर अधिकार कर लेता है। कुंभलगढ़ पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? ये कुंभलगढ़ पर अधिकार कर लेता है। जबकि प्रताप जंगलों में चला जाता है। इस दिन के बाद अर्थात तीन अप्रैल पंद्रह सौ अठहत्तर के बाद प्रताप कुंभल कहाँ जाता है? जंगलों में जाता है। कब जाता है भाई प्रताप? जंगलों में चला जाता है इस दिन के बाद। और देखिएगा क्या कंडीशन होती है इस समय शाहबाज का यहाँ पर आता है, अधिकार कर लेता है। और पंद्रह सौ उन्यासी में भी इसको सफलता नहीं मिलती, लेकिन कहा जाता है कुंभलगढ़ पर अधिकार कर लेता है पंद्रह सौ अठहत्तर में यहाँ पर, ठीक है। इसके पश्चात हम बात कर रहे थे, किसकी बात कर रहे थे भाई? नेक्स्ट जो संता अपना, कौन सा संता?
नेक्स्ट बात करने जाते हैं अठहत्तर के बाद, चलिएगा भाई नेक्स्ट बातें करते हैं। ये तो दो, दो की तो हमने बात कर ली, अर्थात शाहबाज खां का एक अभियान किसका हो गया, शाहबाज खां का। नेक्स्ट बात करते हैं, अब बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, इसके बाद पंद्रह सौ अठहत्तर के बाद पंद्रह सौ उन्यासी में कौन आता है, शाहबाज खां। सतहत्तर अठहत्तर उन्यासी लगातार तीन बार आता है कौन, शाहबाज खां। इसके बाद बात करें पंद्रह सौ अस्सी, किसकी बात करें, पंद्रह सौ अस्सी की बात करें, पंद्रह सौ अस्सी। और पंद्रह सौ अस्सी में कौन आता है, अब्दुल रहीम खान खाना। कौन आता है, अब्दुल, अब्दुल रहीम, अब्दुल रहीम खान खाना, खान खाना। कौन आता है भाई, अब्दुल रहीम खान खाना पंद्रह सौ अस्सी में आता है। पंद्रह सौ अस्सी में आने के पश्चात क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर ये कंडीशन होती है कि इसी समय शेरपुर घटना होती है। कौन सी, शेरपुर घटना, शेरपुर घटना होती है। शेरपुर क्या घटना होती है कि आपको पता है शेरपुर घटना से संबंध क्या है। शेरपुर घटना अर्थात ये अपना कैंप कहाँ पर, कौन से स्थान पर, यहाँ पर शेरपुर नामक स्थान पर कौन, अब्दुल रहीम खान खाना यहाँ पर ये शेरपुर नामक स्थान पर अपनी बेगमों बीवी बच्चों को यहाँ पर कैंप बनाकर यहाँ पर रख देता है। और रख देता है तो ये दिन में शिकार खेलने के लिए चला जाता है, शिकार करने के लिए या भोजन तलाशने के लिए चला जाता है इधर उधर जंगलों में। और जंगलों में चला जाने के पश्चात पीछे से अमर सिंह आता है। कौन आता है, अमर सिंह आता है। और अमर सिंह कहा जाता है इसकी बेगमों को उठाकर ले जाता है, इसकी बेगमों को, इसकी महिलाओं को, इसकी पत्नियों को, सबको बंदी बनाकर कहाँ ले जाता है, प्रताप के पास। जब प्रताप ने देखा, प्रताप ने देखा तो वहां से निकलकर जा रहा था, अंदर प्रवेश कर रहा था, तो प्रताप ने देखा कि तू कौन रे भाई, कि अमर सिंह भाई, तो ये कौन लेके आया तू, कि ये उसकी क्या नाम से रहीम खान खाना की बेगमें हैं, इनको क्यों लेकर आया, कि हमारा युद्ध चल रहा है तो वो दुम दबाता हुआ यहाँ आएगा, नाचेगा कि हमारे सामने, और हम उससे कहेंगे कि वो अकबर की दीनता स्वीकार नहीं करेंगे हम। पहले तो कि तूने ये सबसे बड़ा गलत काम किया है। किसे कहा, अपने पुत्र अमर सिंह से। किसने कहा, प्रताप ने कहा कि बेटा ये हमारे लिए उचित नहीं, क्या हमारे लिए उचित नहीं है, इन बेगमों को तू लेकर आया है ससम्मान, इनको भोजन वोजन करा पहले तो, क्या कर, इनको भोजन वोजन करा, पानी वानी पिला, इनके बढ़िया देखभाल कर, और इनको ससम्मान जैसे लेकर आया है वैसे के वैसे वहीं की वहीं पहुंचा दे जहां से लेकर आया। कहा जाता है प्यारे दोस्तों, इधर से कौन आता है, अब्दुल रहीम खान खाना आते हैं, क्या करके, क्या करके आते हैं, शिकार करके आते हैं। और शिकार करके आते हैं तो ये ढूंढते हैं कि बेग में कहाँ गई, बेग में कहाँ गई, और बेग में कहाँ गई, तो कहा जाता है कि अमर सिंह कौन भाई? इनको सम्मान कौन पहुंचाता है वापस? अमर सिंह इनको वापस पहुंचा देता है, वापस पहुंचा देता है। पहुंचाने के पश्चात ये बेग में किससे कहती है? रहीम खान खाना से कहती है कि आप किसके ऊपर बिना वजह आक्रमण करते जा रहे हो, किसको? अरे ऐसा जो व्यक्तित्व का धनी है और जो कहा जाता है इतने ससम्मान से हमें लेकर तो बेटा गया था, लेकिन बाप ने बिल्कुल ससम्मान से हमें भोजन वोजन करवाया, खाना वाना खिलाया और ससम्मान से कहाँ वापस भेज दिया। किसने? कि प्रताप ने। कौन लाया तुम्हें? अमर सिंह। कौन ले गया तुम्हें? कि अमर सिंह। तो वापस किसने भेजा? कि प्रताप ने। अच्छा, कि प्रताप ने भेज दिया। तो कहा जाता है उसने भी एक बार तो तालियां बजाकर प्रताप का स्वाभिमान जगाया। प्यारे दोस्तों, इस तरीके से कहा जाता है यही कदम प्रताप को प्रातः स्मरणीय महाराणा प्रताप बना देता है, वीर शिरोमणि बना देता है। और ये शेरपुर की घटना क्या है? अमर सिंह के द्वारा, क्या के द्वारा भाई? अमर सिंह के द्वारा, के द्वारा प्रताप के पुत्र अमर सिंह, अमर सिंह ने बेगमों को बंदी बना लिया था। अब्दुल रहीम की, अब्दुल रहीम, रहीम की बेगमों को बंदी बना लिया था, बंदी बना लिया था। लेकिन प्रताप ने, लेकिन प्रताप ने उन्हें वापस भेज दिया। सम्मान प्रताप ने उन्हें वापस सम्मान, सम्मान भेजा। ठीक है, अर्थात सम्मान अमर सिंह के द्वारा उनको वापस भिजवाया गया। किसके द्वारा? महाराणा प्रताप के द्वारा। और इसी समय कहा जाता है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती, चौकियों की चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती। कहाँ पर भाई? यहाँ पर मेवाड़ में। कितनी चौकियों की स्थापना कर दी जाती? चार चौकियों की स्थापना कर दी समय कितनी? चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती है। मेवाड़ में चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती है। चार चौकियां या चार छावनियां, छावनियां भी कर सकते हैं आप, छावनियां, ठीक है, चौकियां या छावनियां, छावनियां, ठीक है, चार चौकियां चार छावनियां बना दी जाती कहाँ पर? मेवाड़ में। सबसे पहले बात करें दीवेर, दीवेर कौन कौन सी बनाई जाती है, तो ध्यान से सुनिएगा प्यारे दोस्तों। दीवेर कौन सी?
कौन सी भाई? दीवेर, दीवेर कहाँ है? राजसमंद में। कहाँ पर? राजसमंद में। देवल, देवल डूंगरपुर में, डूंगरपुर में। कहाँ पर है भाई? देवल डूंगरपुर में। और बात करें तो यहाँ पर देसूरी, देसूरी और देसूरी कहाँ पर है? उदयपुर में, ठीक है। और कौन सी बची हुई? देबारी, देबारी पाली में, ठीक है, देबारी पाली में। कहाँ पर पड़ती है भाई? चलो एक मिनट सी, यहाँ पर क्या हो गया? देसूरी, देसूरी कहाँ पड़ती है भाई? देसूरी पाली में, ठीक है। और दिवे देबारी कहाँ पर? उदयपुर में, उदय, ठीक है। तो ये चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती है और निश्चिंत हो जाते हैं मुगल से सरदार। कहा जाता है कि चार चौकियों की स्थापना कर देने के बाद इनको क्या कर दे, फोर डी, क्या फोर डी, ठीक है, या डी फोर या डी फोर डी, अर्थात चार दिवेर, देवेर, देसूरी, देवल, देबारी, चारों चार चौकियों की स्थापना कर दी जाती है मेवाड़ की सुरक्षा के लिए। और मेवाड़ की सुरक्षा के लिए इन चौकियों की स्थापना कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों ये निश्चिंत होकर इधर उधर घूमते रहते हैं। एक डेढ़ साल रुकता है, उसके बाद वापस चला जाता है। कौन? अब्दुल रहीम खान खाना। और उसके बाद आता है कौन आता है भाई? उसके बाद जो आता है नेक्स्ट आता है, इसके बाद जो अभियान लेकर आता है कौन आता है भाई? 1580 और तो 1582 में। कब आता है भाई? 1582 में, 1582 और 1582 में चौकियों की स्थापना की जाती है। चौकियों की स्थापना कब की जाती है? 1582 में। और 1582 में जो अभियान लेकर आता है सुल्तान खां। कौन आता है? सुल्तान, सुल्तान खां। और सुल्तान खां कौन था भाई? ये अकबर का चाचा था। क्या था भाई ये? सुल्तान खां को भेज जाता है अकबर किसके? प्रताप के विरुद्ध अभियान लेकर। और सुल्तान खां जब आता है, सुल्तान खां कहाँ पर? दिवेर में। कहाँ पर प्यारे दोस्तों? दिवेर में अपना आशियाना बना लेता है। कहाँ पर? दिवेर में अपना आशियाना बना लेता है। आशियाना बना कर चुपचाप वहां पर बढ़िया टल्ली से रहने लगता है। इसी दौरान कहा जाता है एक दिन, एक दिन क्या है, दशहरा का त्योहार आता है। दशहरा का त्योहार आता है। दशहरा का त्योहार आने के पश्चात ये निश्चिंत रहता है ये कि कौन आक्रमण करेगा, कि चुपचाप बैठे रहे। और सुल्तान खां कहा जाता है जिस दिन दशहरा का त्योहार है, आपको पता है कि दशहरे के दिन राजपूतों के द्वारा अपने शस्त्र अस्त्रों की पूजा की जाती है, अस्त्र शस्त्रों की पूजा की जाती है। और जब तक तलवारें म्यान में नहीं जाती थी उनको निकाल कर पूजा की जाती थी। और निकाल कर पूजा करने के पश्चात प्यारे दोस्तों जब तक म्यान में नहीं रखते थे, जब तक उनको किसी के खून से न्यायालय न ले, अर्थात किसी का खून न लग जाए जब तक उनको वापस म्यान में नहीं रखते थे। तो कहा जाता है इसी दौरान दशहरे के दिन एक टीका दौड़, यानी कि दशहरे के दिन एक खेल खेला जाता था जिसे क्या कहा जाता? टीका दौड़। क्या कहा जाता भाई? टीका दौड़। क्या कहा जाता? टीका दौड़। और इस टीका दौड़ के दौरान कौन करता भाई? इस टीका दौड़ कौन करता? प्रताप की तरफ से ये टीका दौड़ की जाती। कहाँ चले कि पास में कौन पड़ता है? दिवेर पड़ती है। कौन सी चौकी पड़ती है? दिवेर। और दिवेर का युद्ध हो जाता है भाई अक्टूबर, कब? अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी। अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी को कौन सा? दिवेर का युद्ध। कौन सा प्यारे दोस्तों? दिवेर का युद्ध। कौन सा? दिवेर का युद्ध। कब होता है दिवेर का युद्ध? अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी को दिवेर का युद्ध होता है। और दिवेर के युद्ध में कौन कौन भाग लेता है? एक तरफ तो प्रताप, कौन प्यारे दोस्तों? प्रताप। और प्रताप के साथ उसका बेटा अमर सिंह। कौन भाई? अमर सिंह। कौन भाई? अमर सिंह। और इधर से मुगल सेना वर्सेज मुगल सेना की तरफ से सुल्तान खां। कौन? सुल्तान, सुल्तान खां। कौन भाई? सुल्तान खां। कौन था? मुगल सेना की तरफ से सुल्तान खां। और इस युद्ध में कौन विजयी होता है? इस युद्ध में जो विजयी होते हैं, इस युद्ध में कौन विजयी होता है? इस युद्ध में विजयी होता है कौन? महाराणा प्रताप। और कहा जाता है कि यहाँ पर इस सुल्तान खां के अमर सिंह भाला आर पार कर देता है। भाला आर पार कर देने के पश्चात क्या कंडीशन होती है? सुल्तान खां इसमें वीर गति को प्राप्त होता है। जब सुल्तान खां तड़प रहा था तो कहा जाता है उसी दौरान कहा जाता है जब ये युद्ध समाप्त हो गया था, जब मुगल सेना कुछ बची हुई भाग गई थी, और जब राणा प्रताप अपने सैनिकों को देखने जाते कौन कौन मरा तो उनको वापस उठाने के लिए जाते, उनका अंतिम संस्कार करेंगे कि लेने के लिए जाते हैं, तो सुल्तान खां वहां तड़प रहा था, तड़पता तड़पता कहा जाता है कि प्रताप से पूछता है कि मेरे ऊपर ये भले का वार किसने किया था? तो वो उसको मेरे को कि बता कि भाई तेरी अंतिम इच्छा क्या है। प्रताप पूछता है कि मेरी अंतिम इच्छा यही है कि उस व्यक्ति को, उस व्यक्ति को मेरे पास लाया जाए या उस महापुरुष को मेरे पास लाया जाए, कि उस योद्धा को मेरे पास लाया जाए कि जिस ने मेरे को भाला मारा था। भाई सुल्तान का भी एक अच्छा सेनापति हुआ करता था भाई, बहुत खतरनाक आदमी था, बहुत लंबा चौड़ा आदमी था। और इसी दौरान कहा जाता है कि उसके बगल में, प्रताप के बगल में एक छोरा खड़ा था, उसको लेकर ये था कि इसने मारा तेरे को, नहीं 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 कि ये हो ही नहीं सकता, उसकी आंखों की लालिमा तो बहुत तेज थी कि, ठीक है। और फिर किसको बुलाता है प्रताप? अमर सिंह को बुलाता है कि ये था कि ये कौन है कि मेरा ही प्रोडक्ट है। कौन है? मेरा ही प्रोडक्ट है, अर्थात मेरा ही पुत्र है कि इसने, हाँ कि ये है कि वास्तव में तू वीर योद्धा की, वीर पिता की वीर संतान है भाई। और कहा जाता है कि जब उसको तड़पता देख प्रताप उससे अमर सिंह से कहता है कि इसका जो भाला लगा हुआ है इसको बाहर निकाल ले कि जिससे ये जल्दी मर जाएगा, तड़पेगा नहीं।
तो जब अमर सिंह उसका भाला निकालने लगा तो कहा जाता है कि भाला नीचे खींचे, इतना खतरनाक भाला मारा अमर सिंह ने कि उसके आर पार होते हुए नीचे जमीन में धस गया। किसमें धस गया? जमीन में धस गया। और जमीन में धस जाने के कारण कहा जाता है जब अमर सिंह उस भाले को वापस निकालने लगता है तो अमर सिंह से भाला खींचने में नहीं आए, तो कहा जाता है एक पैर उसकी छाती पे धरा और उसके बाद पैर को खी, उसको भाले को खींचा और खींचने के पश्चात फिर तड़पता रहा, इसकी जान नहीं निकली। कहा जाता है कि हम प्रताप के द्वारा सुल्तान खां को गंगा जल पिलाया जाता है, उसके बाद इसकी मृत्यु होती है। किसकी? सुल्तान खां की। ये अकबर का चाचा था भाई। इसमें किसकी विजय होती है? प्रताप की विजय होती है। कर्नल जेम्स टोड ने, किसने प्यारे दोस्तों? कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध को क्या कहा भाई? कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध को क्या कहा? किसने? मेवाड़ का मैराथन युद्ध कहा। कर्नल, कर्नल जेम्स टोड ने, किसने? कर्नल जेम्स टोड ने इस युद्ध को क्या कहा? मेवाड़ का मैराथन युद्ध कहा। क्या कहा? मेवाड़ का, मेवाड़ का मैराथन युद्ध, मैराथन युद्ध कहा। किसको? दिवेर के युद्ध। ठीक है, मेवाड़ का मैराथन युद्ध किसने कहा? कर्नल जेम्स टोड ने कहा। ये लंबे समय तक चला था, इस कारण इसके क्या कहा गया? मेवाड़ का मैराथन युद्ध कहा गया भाई। इसके बाद बात करें प्यारे दोस्तों तो ये पंद्रह सौ बयासी की घटना घटित हो जाती है। उसके बाद कहा जाता है कि कौन आता है? अंतिम अभियान होता है और अंतिम अभियान पंद्रह सौ चौरासी में। कब? पंद्रह सौ चौरासी में। कब प्यारे दोस्तों? पंद्रह सौ चौरासी में। और पंद्रह सौ चौरासी में किसको भेजता है अकबर? पंद्रह सौ चौरासी में जगन्नाथ कछवाहा को। किसको? जगन्नाथ, जगन्नाथ कछवाहा को भेजता है। जगन्नाथ कछवाहा को भेजता है। और जगन्नाथ कछवाहा का ये प्रताप के विरुद्ध, किसके विरुद्ध? ये प्रताप के विरुद्ध, प्रताप के विरुद्ध, विरुद्ध अंतिम अभियान था भाई। क्या? अंतिम अभियान था। कैसा अभियान था? अंतिम अभियान था। ठीक है, अभियान था। कौन सा अभियान था भाई? ये प्रताप के विरुद्ध अंतिम अभियान माना जाता है। किसके, किसके नेतृत्व में? पंद्रह सौ चौरासी का किसके नेतृत्व में भेजा जाता है? ये भेजा जाता है ये जगन्नाथ कछवाहा के नेतृत्व में। कहा जाता है कि यहाँ पर बात करें तो प्रताप के विरुद्ध अकबर ने प्रताप, प्रताप के विरुद्ध, विरुद्ध अकबर ने, अकबर ने सात अभियान, कितने अभियान किए? सात अभियान किए, ठीक है, और चार शांति प्रस्ताव, कितने? चार शांति प्रस्ताव भेजे थे या शिष्टमंडल शांति प्रस्ताव कितने भेजे? चार शांति प्रस्ताव भेजे थे। याद रखना, प्रताप के विरुद्ध कितने? चार तो शांति प्रस्ताव या शिष्टमंडल भेजे थे, जबकि सात अभियान भेजे थे। कितने व्यक्तियों को लड़ने के लिए भेजा था? प्रताप को पकड़ने के लिए भेजा था, सात व्यक्तियों को भेजा था, लेकिन प्रताप को एक भी पकड़ने में सफलता प्राप्त नहीं कर सका। प्यारे दोस्तों याद रखिएगा। अब क्या करता है प्रताप, देखिए पंद्रह सौ पिचासी में, कब की बात कर रहा हूं प्यारे दोस्तों? पंद्रह सौ पिचासी में, पंद्रह सौ पिचासी में, पंद्रह सौ पिचासी में लूणा चांड चावंडिया, किससे? चावंड का चावंड, और यहां पर चावंड पर किसका अधिकार था? लूणा, लूणा चावंडिया, किसका? लूणा चावंडिया का अधिकार था। और इस लूणा चावंडिया से चावंड को छीन लेता है प्रताप। किसको? चावंड को, चावंड को छीन कर, चावंड को छीन कर, छीन कर चावंड को स्थायी राजधानी बनाता है। चावंड को, चावंड, चावंड को स्थायी राजधानी बनाता है, स्थायी, स्थायी, स्थायी राजधानी, राजधानी बनाता है, बनाता है। चावंड को छीनकर कहा जाता है लूणा चावंडिया से पंद्रह सौ पिचासी में चावंड को छीन लेता है और यहां पर चावंड को क्या बनाता है भाई? चावंड को राजधानी बनाता है। क्या बना लेता है? चावंड को स्थायी राजधानी बना लेता है। ठीक है, कौन बनाता है भाई? प्रताप, महाराणा प्रताप पंद्रह सौ पिचासी में चावंड को राजधानी बना लेता है। और अंत में क्या होता है, कहा जाता है कि अपने अंतिम समय तक प्रताप, क्या अपने अंतिम समय तक, किसकी बात करें? प्रताप अपने, अपने अंतिम समय तक, अंतिम समय तक, समय तक प्रताप, प्रताप चित्तौड़ व प्रताप ने, प्रताप ने चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ व मांडलगढ़ को छोड़कर, मांडलगढ़, मांडलगढ़ को, चित्तौड़ व मांडलगढ़ को छोड़कर पूरा का पूरा मेवाड़ प्राप्त कर लिया था। भाई अपने अंतिम समय तक प्रताप ने क्या कहा जाता है कि यहां पर सारा का सारा मेवाड़ का पूरा क्षेत्र पुनः प्राप्त कर लिया था भाई। मांडलगढ़ को छोड़कर, छोड़कर।
मेवाड़ का सारा क्षेत्र प्राप्त कर लिया था, का सारा क्षेत्र प्राप्त कर लिया था, क्षेत्र प्राप्त कर लिया था, प्राप्त कर लिया था। थोड़े दिन और रह जाता प्रताप तो कहा जाता है कि इसके ऊपर भी अधिकार किसका होता? प्रताप का होता। अर्थात मांडलगढ़ और चित्तौड़गढ़ को छोड़कर पूरा का पूरा क्षेत्र पुनः प्राप्त कर लिया था किसने? महाराणा प्रताप ने। अब कहा जाता है प्यारे दोस्तों चावंड में, कहां पर? चावंड में। कब प्यारे दोस्तों? 19 जनवरी। कब? 19 जनवरी, 19 जनवरी, 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे को। कब? 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे को कहा जाता है कि एक दिन प्रताप धनुष की प्रत्यंचा चढ़ा रहा था। क्या चढ़ा रहा था? धनुष की प्रत्यंचा चढ़ा रहा था। और धनुष की प्रत्यंचा यूं खींचकर, यूं एक हाथ से दबा रहा था और एक हाथ से यूं खींचकर चढ़ा रहा था। तो यूं खींचकर चढ़ा रहा था तो कहा जाता है कि ये रस्सी जो प्रत्यंचा थी, प्रत्यंचा का मतलब वो धनुष के जो रस्सी बांधी जाती वो प्रत्यंचा चढ़ा रहा था, तो कहा जाता है इसे लपेटना था उसको, लेकिन कहा जाता है उससे पहले ये रस्सी टूट जाती है और टूट जाने के बाद धनुष का ऊपर वाला भाग इसके जबड़े में लगता है। कहाँ लगता है भाई? यहाँ पर जबड़े में लगता है, महाराणा प्रताप के जबड़े में लगता है। और जबड़े में लग जाने के कारण प्यारे दोस्तों प्रताप का जबड़ा टूट जाता है, ये जबड़ा बिखर जाता है। जबड़ा बिखर जाने के कारण प्रताप की मृत्यु हो जाती है। प्यारे दोस्तों कब? 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे को राणा प्रताप की मृत्यु चावंड में हो जाती है। उन्नीस जनवरी चावंड में 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे को प्रताप प्रताप जब धनुष धनुष की प्रत्यंचा प्रत्यंचा चढ़ा रहा था, चढ़ा रहा था तो प्रत्यंचा टूट जाने के कारण, प्रत्यंचा प्रत्यंचा टूट जाने के कारण, टूट जाने से प्रताप की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। ठीक है, प्रताप की मृत्यु हो जाती है। प्रताप की छतरी, नेक्स्ट बात करें, प्रताप की छतरी, प्रताप की छतरी, प्रताप की छतरी कहां पर बनी हुई है भाई? प्रताप की छतरी बनी है बाडोली उदयपुर में। कहां पर? बाडोली, बाडोली, बाडोली उदयपुर में। कहां पर? बाडोली उदयपुर में। उदय।
उदयपुर में। कहां पर बनी हुई है? प्रताप की छतरी बारडोली उदयपुर में, आठ खंभों की। कितने की? आठ खंभों की छतरी है। कितने खंभों की छतरी है? ठीक है, आठ खंभों की छतरी है। प्रताप की छतरी कहां पर? बारडोली उदयपुर में। प्रताप का स्मारक, इसकी बात करें, स्मारक, प्रताप का जो स्मारक है, प्रताप का स्मारक, किसका स्मारक भाई? प्रताप का स्मारक कहां पर? मोती मगरी। कहां पर? मोती मगरी। और मोती मगरी कहां पर प्यारे दोस्तों? उदयपुर। कहां पर? उदयपुर में बनी हुई है। प्रताप का स्मारक कहां पर बना हुआ है? मोती मगरी उदयपुर में प्रताप का स्मारक बना हुआ है। याद रह जाएगा प्यारे दोस्तों। ये सारी जानकारी किससे संबंधित थी? प्रताप से। किस प्रकार से प्रताप का जीवन उदय हुआ, उदय होने के बाद किस किस क्या क्या घटनाओं से गुजरा, एक एक शब्द की हमने चर्चाएं की और काफी विस्तार से, बहुत विस्तार पूर्वक आपने प्रताप को पढ़ा प्यारे दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जुनून और जोश के साथ। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बिल्कुल भी। प्यारे दोस्तों, ऐप पर जाइए, DJ Sir क्लासेज ऐप को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करके वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं, सभी प्रकार के कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। मिलते हैं नेक्स्ट सीजन में नेक्स्ट क्लास के साथ। धन्यवाद प्यारे दोस्तों। नेक्स्ट।